दोस्तो आपने दै कॉंटीनेल के पहले एपिसोड को तो देखाई होगा उसकी IMDb रेटिंग काफी अच्छी है और आज हम एक्स्प्लेंड करने वाले हैं एपिसोड 2 की कहानी को तो अगर आपने एपिसोड 1 नहीं देखा है तो उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे गी है और उसी वज़े से वह मर चुका है और एपिसोड 2 की शुरुआत में हमें एक पास्ट को दिखाये जाता है जहां पर विंसेट और फ्रेंकी ये दोनों जब बहुत चोटे हुआ करते थे तब ये दोनों कोर्मेक के लिए ही काम किया करते थे जहां ये किसी के घर में चोटा सा विसपोट करते हैं विंसेट को ये लगता था कि इस घर में कोई नहीं होगा लेकिन विसपोट के बाद विंसेट को पता चला कि इस घर के अंदर लोग रह रहे हैं इस वज़े से वह बहुत उदास होता है तो फ्रेंकी उसे वहां से निकाल कर ले जाता है और इस बाद में हमें येन का एक छोटा सा पास्ट दिखाया जाता है जहां 1973 के अंदर येन अपने हस्बंड के साथ होती है और उससे माफ़ी मांगती है कि मैं तुम्हें कोई वारिश नहीं दे पाई इस बात पर उसका हस्बंड कहता है कि इसमें कोई प्रेस आने वाली बात नहीं ह रगा देता है और उससे कीसी बीडवाट वाले एरिया में जाने के लिए बोलता है और कहता है कि हम दोनों का प्यार हमेशा जिन्दा रहेगा और उसी वज़े से येन यहां से एक वैश हले के अंदर चली जाती है और वहाँ पर जाकर अपने बॉम का बटन दबा देती है लेकिन येन की अच्छी किसमत थी, वे बॉम नहीं फटता, इसी वेसले के अंदर फ्रेंकी भी आया होता है, और बाद में येन और फ्रेंकी की दोस्ती हो जाती है, खेर कहानी वाबिस प्रेजेंट में आती है, वे हम लाओ को देखते हैं, जो येन को संभाल रही है, तब ही पर कुछ लोग आते हैं, जो लाओ की मसीन के अंदर से कुछ सिगरेट चुरा कर ले जाते हैं, लाओ को इस बात से गुस्सा आता है, और वो उन दोनों आदमियों को बहुत पीटती है, तब ही पर एक और फ्रें मास्टर आता है, वे लाओ को बोलता है, कि मैंने तुम्हार बिजनस के अंदर दखल अंदाजी दे रहे हो, और यह चीज मुझे बिलकुल भी पसंद नहीं है, और इतना बोलकर लाओ आप इस अपने बेसमेश ली जाती है, दूसरी तरफ हम केटी और पुलिस वाले मेहो को देखते हैं, मेहो यहां से केटी की पास जाता है, केटी यह मेहो से बोलती है कि तुम मुझे से कुछ दूर रहा करो, मेरा ध्यान काम पर नहीं रहता, और तुम बस अपने फाइदे के लिए मेरे पास आए हो, मेहो बोलता है कि मैं बस तुमारी मदद करना चाता हूं, तब ही केटी के पास यहां पर एक कोल आता है, जहां केटी को बत आता है कि तुमारा भाई मरने से पहले अच्छा काम कर गया, कोर मेक को जो बोक्स मिला था वह खाली था, और जो चीज उस बोक्स के अंदर थी वह तुमारे भाई ने कहीं पर छुपा रखी है, यहां पर विंचेट बोलता है कि मैं कोर मेक को मारना चाता हूं, और मुझे तुम लोग की जुरूरत है, माईल्स बोलता है कि यह जितना आसान दिखता है, उतना आसान है नहीं, उस कॉंटिनेंटल होटल के अंदर ऐसे बहुत सारे लोग हैं, जो हमें पल भर में मार सकते हैं, विंचेट बोलता है कि अगर हम कोर मेक को मार देते हैं, तो कोर मेक का और तुम उन हथियारों से बहुत सारे पैसे बना सकते हूँ, तब ही यहीं पर येन आती है, वह पूशती है कि फ्रेंकी कहा है, उसे पता चलता है कि फ्रेंकी तो मारा जा चुका है, इस बासे येन विंसेट के उपर बुस्टा करती है, कि अगर विंसेट नहीं आता तो आज फ्रेंकी जिन्दा होता और ये नियां पर फिंसेट के ओपर बुस्टा करके चली जाती है वह हम केडी को देखते है जो यहां से उसी जगह पर पहुंच जाती है जहां पर फ्रेंकी की लास को चलाया गया था और व realistic को टोर्शर करती है जिसका एजरा नाम है और उससे पूछती है कि यहां पर फ्रेंकी की लास को को चलाया था और जब उसकी लास को प्हुंच जलाया गया था तब उसके साथ साथ कौन था तो एजरा बहुता है कि मुझे नहीं पता कि वो लोग कौन थे उन में से एक फ्रेंकी का भाई था मुझे बस बहुत सारे पैसे मिले थे इसलिए मैंने उसके भाईगी लास को जला दिया वहीं हम होटल के अंदर कोर मैक को देखते हैं उसके पास मास्क वाली लड़की आती है और वहाँ बताती है कि पिछली राद तुम लोगों ने सब कुछ गड़बड कर दिया तुम लोगों ने कोईन प्रेस को खो दिया और वह कोर मैक को बोलती है कि तुमारे पास केवल तीन दिन है तीन दिन में कोईन प्रेस को डूंडो और जो गद्दार है उन्हें पकड़ो नहीं तो तुम बरबाद हो जाओगे और तुम्हारी जगह में किसी और को दे दूंगी इस बात से कोरमेक डर जाता है वहीं विंसेट भी कोरमेक से लटने के लिए तयारियां कर रहा है और मायल्स से पूछता है कि ऐसा कोई इन्सान है जो हमारा साथ दे सकता है तब ये लोग बोलते हैं कि हमारे एक डैड़ का दोस्त है जिसका जेन नाम है वो कॉंटिनेंटल होटल के अंदर रहा भी है हम उसकी मदद ले सकते हैं साथी साथ एक लड़की के बारे में भी बताते हैं कि अगर वह लड़की हमारी तरफ हो जाए तो हम को और मेक को मार सकते हैं तो मायल्स यहां से सिदध जेन के पास जाता है जेन एक सनाई पर होता है जो काफी बूड़ा हो चुका है और मायल्स उससे पूछता है कि हम कौंटिनेंटल के ओपर हमला करने वाले हैं और हमें आपके साथ की जरूरत है जेन इसकाम के लिए पहले से ही तयार बेठा था वै हाँ बोल देता है जेन पूछता है कि मुझे पूरी काहानी बताओ लेकिन मायल्स बोलता है कि बस तुम्हारा साथ चाहिए यह कहानी बताने का समय नहीं है और इतना बोलकर वहाँ से चला जाता है और विंचेट यहां से एक होटल में चला जाता है जहां वैं मेजी नाम की एक वर अच्छे मिलना चाहता है ونچت یہاں پر میجی کو सारी कहानी बताता है اور बताता है कि मैं कोर्मैक को मारना चाहता हूँ गर पूरे सेर में के वल तुम ही एक ayसी हो जो कोर्मैक के लिए काम नहीं करती और मैं तुम्में इस चीज़ के लिए अच्छी खासी कहमत दे सकता हूं मैजी बलती है कि मुझे पैसे में नहीं खरीदा जा सकता मुझे जरूरत है बस थोड़े से प्यार की विंचेट मैजी की बात नहीं समझ बाता मैजी बलती है कि यहाँ पर मेरे आदमी है मैं चाहती हो कि लोग उनका सम्मान करें उन्हें भी देखी, उन्हें पहचाने, मैं एक हमीर घराने सी हूँ, मुझे पैसे की कोई जरूरत नहीं है, और मुझे तुम एक बात बताओ, तुम वो आदमी क्यों हो, जो कोर मैक को मारना चाहता है, विंचेट इस बात का जवाब नहीं दे पाता, तबी यहीं पर कोर मैक क आदमी आ जाते हैं, लेकिन मैजी के आदमी उन लोगों को अच्छे से सम्माल लेते हैं, और मार देते हैं, मैजी बहती है कि अब तुमें यहां से जाना होगा, मैं पैसो के लिए तुमारे साथ मिलकूल भी काम नहीं करना चाहती, तो विंचेट यहां से जाने लगता है, लेकिन साथ ही जात वह देखता है कि मैजी अंडर्राउंड रेकर अपना बहुत सारा काम चलाती है, वह यहाँ पर गंच बनाती है और उनकी बुलेट्स भी बनाती है, वह हम चारली के घर को देखते हैं, चारली जो कि अब दक लापता है, यहाँ पर कॉर्मेक के अदमियों म आई होती है, जाउने फ्रेंकी के साथ बहुत सारी यादे बनाई हैं, और वह यहाँ पर आकर फ्रेंकी की कुछ पराने चीज़ों को देखकर रोने लगती है, तब दक कॉर्मेक के कुछ आदमी यहाँ पर भी आ जाते हैं, और येन के इस बात का पता चल जाता है, लेकिन येन जो की बहुत ज़्यदा बहादूर है, और उसी वज़े से वह कॉर्मेक एक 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 आदमी को मार देती है, अब विन्टेट भी यहाँ से चारली की घर पर चला जाता है, लेकिन वह देखता है कि चारली का पूरा घर 30 नैस हो चुका है, यहाँ पर एक आदमी होता है, और विंचैट को देखकर पहचान जाता है और विंचैट को बोलता है कि चारली का अभी भी कुछ पता नहीं है, पता नहीं वह कहाँ पर गया है, लेकिन वो लोग यहाँ पर आये थे और वो कोईन प्रेस को डुनना चाते हैं, उनने कोईन प्रेस नहीं मिला, और उसिवज़ है कि वो आदी मैं ही हूँ, मैं तुमारे लिए काम करूँगा, वह कोरमैक को देखते हैं जो बहुत ज़दा प्रेशान हो चुका है, क्यों भी उसके पास केवल और केवल तीन दिन है, इसलिए वह अपना गुछ सा आदमियों पर निकालता है, और अपने आदमियों से बोलता और लेमी इन तीनों के साथ प्लानिंग कर रहा था, यहां पर जेन भी होता है, तब ही इन आती है, और उसके पास कॉंटिरेंटल होटल का पूरा मैप होता है, और यह मैप खुद फ्रेंकी ने तियार किया था, यानि कि वह भी उस होटल के उपर हमला करना चाता था, जेन जेन बोलता है कि मुझे उस होटल के बारे में सब कुछ अच्छे से पता है, कौन सा कमरा कहां पर है, और वहां पर किस तरह के लोग है, मुझे सब पता है, जेन बोलता है कि मैं कोई अंदर का ही आदमी चाहिए, लेकिन होटल के अंदर का आदमी मिलना मुस्किल है, क्योंक मेहुकेटी के लिए ये काम करने के लिए तो हूज叉ता है बाद में हम येन और माईल्स को देखते हैं जो एक वैन वे बैटकर यहां से जारे होते हैं माईल्स यहां पर येन को बताता है कि मैं और फरेंकी एक साथ काम कर रहे थे हम लोगों ने जंग के दुरन भी एक ही साथ काम किया था फ्रेंकी ने मुझे वो सब दिया है जिसकी मुझे तारास थी मैं बहुत अकेला महसूस किया करता था लेकिन फ्रेंकी ने ही मुझे संबाला है येन फ्रेंकी को फिर से याद करके रोने लगती है तब माईल्स यहां से एक जगह आ जाता है जहां पर बहुत सारी वैन होती है और उसे यहां पर एक वैन को चुराना है लेकिन जैसी वैन वैन को चुरा रहा था तब तक वहीं पर एक सिक्यूरिटी गारड आ जाता है जो माईल्स को यह करते भी रोग लेता है लेकिन येन वो बोलता है कि मेरा सिलेक्षन हो चुका है कुछी टाइम बाद मैं यहां से चला जाऊंगा और वैं सेरोन चे पूचता है कि तुम अपने जिन्दगी से क्या चाहते हो क्या तुम यहां पर खुशो तब सेरोन हामे जवाब देता है सेरोन अपने डैड को एक लेटर लिक रहा होता है और वैं थोड़ा सा प्रेसान है और सेरोन यहां पर थोमस को बोलता है कि मैं मेरे डैड को यहां पर बुलाना चाहता हूँ क्योंकि अभी जिस जगर पर मेरे पिता है वहाँ पर उनके साथ बहुत बुरा वेवार हो रहा है जब मैं पहली बार अमेरिका आया तो मैंने अपनी डेड़ को अपनी फोटो दिखाई थी तब मेरे डेड़ बहुत खुस हुए थे उन्हें मुझे पर प्राउड फिल हुआ था बस मेरा यही सपना है कि मैं इसी होटल के अंदर काम करूँ और अपनी पूरी जिन्दगी यहाँ पर कॉरमेक के नाम कर दू थोमस पूछता है कि क्या तुमारा यहां से बाहर जाने का मन नहीं करता क्या तुम बाहर जाकर आम लोगों की तरह जिन्दगी नहीं जीना चाहते इंजोय नहीं करना चाहते तब सेड़ोन बूलता है कि मेरी जिन्दगी अब यहीं पर है मैं सब यहीं करना चाहता हूँ लेकिन हम देखते हैं कि कीजए दूसरी बिल्डिंग से जैन और विंसेट इन दोनों के ओपर निगा रख रहे हैं विंसेट बोलता है कि तुमने कहा था कि उस होटल के अंदर दोत रहके लोग हैं अब देखकर बताओ कि इन में से कौन वफादार है और कौन ब्रोजे के काबिल नहीं है तब यहाँ पर जेन सेरोल की बहुत सारी फोटो क्लिक कर लेता है और जेन अपना काम सुरू कर देता है सेरोन यहाँ से अगली सुबब पोस्ट ओपिस में जाता है जहाँ से उसके डैड का पत्तर मिलता है जिसमें उसका डैड बताता है कि यहाँ के आलत बहुत ज़दा खराब हो चुके हैं इस चीज़ सेरोन टूर जाता है तब इस सेरोन के पास उसका एक दोस्ट अज़ता है जो सेरोन को यहाँ से ले जाता है और सेरोन जो लेटर पढ़ रहा होता है वो वहीं पर टेबल पर रख देता है और तब यहीं पर लोग आ जाती है जो उस लेटर को ले लेती है और यह लेटर वे विंसेट को दिखाती है और विंसेट इस लेटर को पढ़ लेता है और उसे पता चल जाता है कि सैरोन के घर पर बहुत ज़्यदा प्रोब्लम चल रही है वह यह पुलिस वाले मेगो को देखते हैं जो यहां से एक गर में चला जाता है यहाँ पर उसे एक बोक्स मिलता है और उस बोक्स के अंदर को चमकने वाली चीज होती है जिसे वह ले लेता है लाओ भी जब अपने घर पर आ रही थी तब उसके घर के उपर कोई लड़का पत्थर मार देता है और लाओ जब इस लड़के का पीछा करती है तो यह लड़का यहाँ से औरफन माश्टर के पास चला जाता है लाओ बोलते है कि तुम्हारे लड़के ने हमारे सीचे तोड़े है या तो उस कचरे को तुम साफ करो या यह लड़का साफ करकियाएगा तब यहाँ पर ओर ओर पर आदमी आते है जहां अंदर जाकर वो दोनों बाते करनी शुरू कर देते हैं तो औरफन मास्तर यहाँ पर बोलता है इस तुम्हारे डैड के बारे में बहुत सारी ऐसी बाते हैं जो तुमें खुद नहीं पता लव बोलती है कि मुझे जानना भी नही है मुझे पता है कि तुम मेरे डैड से जलते थे क्योंकि मेरे डैड ने जितना भी कुछ किया है वो अपनी मेनत की बल्बूते पर किया है दूसरा वो बलैक थे और उसी वज़े से तुम यह सोच रहो कि मेरे पिता ने अपने दम पर इतना सब कुछ कैसे कर लिया और वैं और्फन मास्टर को बोलती है कि तुम गटर के कीड़े हो और इतना कहकर वहां से चली जाती है और अपने डोजो के अंदर आकर वैं सिगरेट की मशीन को बार फैक देती है बाद में ये लोग यहां से एक बस में चले जाते हैं जहां पर बस के अंदर सेरोन होता है उस बस के अंदर से सारे यात्रियों को उतार देते हैं बस वहां पर सेरोन रहता है और इस बस को एक सुनसान जगह पर ले आते हैं तब वहाँ पर विंशेट सेरों से बाचीत करता है और सेरों को बोलता है कि मैं यहां पर बदला लेने के लिए नहीं आया बदल कि मुझे नहीं चाहिए विंशेट बोलता है कि जब हम बहुत चोटे थे सोरियां तो हम तब भी किया करते थे हमें एक लिस्ट मिलती थी और उसके हिसाब से हमें लोगों से पैसा बसूलना था लोग बिना बोले ही हमें पैसा दे देते थे लेकिन एक दिन हमारे उपर हमला हुआ हमें गसीटते वे कॉर मैं के पास डिज़ा गया तब मेरे जुते फटे वे थे, जैसे मानो कि मेरे कोई रिस्पेक्ट नहीं करता और उसने हम दोनों में से पूछा कि पैसे इकटे करने का तुम दोनों में से किसका आइडिया था तब मैंने सच बताया कि यह आइडिया मेरा था और बोलता है कि बाद में हम कोरमेक के लिए काम करने लगी कोरमेक तैय करने लगा कि हमें अपनी जिन्दगी में क्या करना है और सेम वहीं तुमारे साथ कर रहा है विंचेट बताता है कि बाद में मैं स्कूल में जाने लगा उसने मुझे नए जूते दिलवाई कोरमेक वफादारी की बात करता है लोयल्टी की बात करता है लेकिन वह उपरी दिखावा है अंदर से कोरमेक बहुत ज़दा कमीना है और वह अपनी सचाई किसी के सामने बाहर नहीं आने देता मुझे पता है कि तुम्हें मदद की जरूरत है तुम्हें हमारे लिए काम करना होगा तुम्हें वो सब करना होगा जो तुमने कोरमेक से वादा किया है तुम्हें वफादारी लोयल्टी इन सब से दूर जाना होगा और इन सब के वादे तोड़ने होंगे और वैस सेरोन को एक एनवलोप देता है और सेरोन इस एनवलोप को खोलता है वह हम कोर मैक को देखते हैं जो होटल के अंदर होता है और वहाँ होटल के अंदर वह वायलिन बजाने वाला थोमस नाम का लड़का भी होता है यहाँ पर कोर मैक थोमस से बोलता है कि तुम कोई वफादारी की दुन बजा सकते हो तो थोमस हाँए जवाब देता है साथी थोमस यह भी बोलता है कि मेरा सिलेक्षन हो चुका है अब मैं यहां से जाऊंगा और अपना वायरिन बजाने का सपना पूरा करूंगा साथी वह सेरों के बारे में बोलता है कि वह आपके लिए बहुत इमांदार है मैंने उसे यहां से बाहर जाने के लिए बोला था लेकिन उसने मना कर दिया वह बोलता है कि मेरा फ्यूटर यहीं पर है और मैं हमें ससे कोरमेक के साथ रहना चाहता हूँ तब वह यहां पर एक दुन बजाने लगता है लेकिन कोरमेक वह पीछे से आकर थोमस के उपर हमला कर देता है और उसे बुरी तरीके से पीट कर उसे मार देता है और यह बात हाई टेबल यानि मास्क वाली लड़की को पता चल जाती है कोरमेक ने अपने होटल में एक आदमी को मार दिया तो वह बोलती है कि हम बस उपचाप देखते रहेंगे हमें बस कोईन प्रेस की फिकर है हमें बस वो चाहिए वहीं सेरोन भी जब होटल के अंदर आता है तो उसे थोमस की लास्प मिलती है कोरमेक बोलता है कि इसने चोरी करने की कोशिस की थी और उसी वज़े से मुझे से मारना पड़ा हालांकि इसने अपना गुना कबूल कर लिया था हम मुझे एक ऐसे इंसान की जरूरत है जो मेरे लिए वाईलिन बजास के और वैस सेरन को बोलता है कि तुमारे पिता यहां आएंगे न वो हमारे लिए भी वाईलिन बजाएंगे न तो सेरन हामे जवाब देता है सेरन यहां पर कोरमेक को बोलता है कि मैं अभी फ्रेंकी के बाई के साथ मिल कर आया हूँ वो लोग आपको मारने की प्लैनिंग बना रहे हैं उसने मुझे यह कहा था कि मैं उनकी तरफ हो जाओं लेकिन मैंने मना कर दिया क्योंकि मैं बस आपके साथ रहना चाहता हूं तो सेरण पूँशता है कि टोमस क्या चुराना चाहता था तो कोरमेक बोलता है कि वो तुम्हें चुराने की बात बोल रहा था और उसी वज़े से मैंने उसे मार दिया और तुम्हें तो मेरे गुश्चे का पता आई है और इतना बोलकर वैस सेरोन को गले लगा लेता है लेकिन सेरोन वो बहुत ज़दर ड्रा हुआ है और इसी के साथ या एपिसोड यहीं पर पूरा हो जाता है दोस्तों अगर आपको हमारी मैनत पसंद आती है तो प्ली चैनल को जुरूर सबस्क्राइब कीजिए हम आपसे मुलाकात करते हैं और भी लेटिस्ट वेब सीरीज के साथ तब तक आप खुश रहें और अपना ख्याल रखें थैंकि फूर वाचिंग